नमस्कार, NewsPlus21 पे आपका स्वागत है। कर्नाटक के शिवमोगा में हुई बजरंग दल के कार्यकर्ता हर्षा की हत्या के मामले में अब तक आठ आरोपियों को गिरफ्तार किया जा चुका है। हालाँकि शिवमोगा के साथ साथ देश भर में तनाव देखने को मिल रहा है। हर्षा की हत्या को लेकर आज प्रदेश के अंदर बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने भी आरोपियों का पुतला दहन किया, साथ ही जमकर नारेबाजी भी की। बजरंग दल के लोगों का कहना है कि हर्षा के हत्यारों को जल्द से जल्द फांसी की सजा सुनाई जाए। बजरंग दल के लोगों का कहना है कि कुछ दिन पहले हर्षा ने हिजाब को लेकर यह कहा था कि स्कूल में सभी का यूनिफॉर्म एक होता है, इसलिए सबको एक ही यूनिफॉर्म पहनकर जाना चाहिए। फतवा जारी होने के बाद हर्षा की हत्या कर दी जाती है। हर्षा के हत्यारों को फांसी होना चाहिए।
हमारे जो हिंदू भाइयों को जिहादी आतंकवाद के मद्देनज़र रखते हुए उनकी हत्याएँ की जा रही है। हिजाब सिर्फ एक मुद्दा है। हिजाब ही अगर मुद्दा होता तो कुछ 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 समय पश्चात भाई राजेश को सिर्फ सरस्वती पूजा के नाम पर उसकी हत्या कर दी गई। सिर्फ ये आज जो देखा जा रहा है उसमें ये दिख रहा है कि मैं उसके हत्या पर चुप था, आज आप मेरी हत्या पर चुप है, कल आपकी बारी है। इसकी मानसिकता के साथ जिहादी आतंकवाद हिंदू भाइयों को जो हिंदू सेवा का काम कर रहे हैं, जो हिंदुत्व की बात कर रहे हैं, जो हिंदू धर्म के लिए लड़ रहे हैं, उसके नाम उसके उन लोगों को टारगेट कर कर हत्या किया जा रहा है। भाई जो हर्षा की जो हत्या की गई, उसने सिर्फ एक बात ये कही कि अपने दर, अपने तरीके से बात ये कही कि जो जो स्कूल यूनिफॉर्म है उसको पूरे स्कूल में पालन किया जाए, कि हम भी आज बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि स्कूल में जो ड्रेस होता है हम वही पहन कर जाते हैं। भाई हर्षा ने भी वही बात कही। उसका फेसबुक में पहले फतवा जारी होता है कि इसकी हत्या की जाए। फतवा जा, फतवा जारी करने के बाद उसकी उसी मुस्लिम मुस्लिम लोगों ने उसकी हत्या कर दी। मुस्लिमों को हत्या करने के बाद वही जो जिन्होंने फतवा जारी किया था वो लोग उसके सेलिब्रेट कर रहे हैं कि हमने एक एक आतंकवाद, हिंदू आतंकवाद को ख़त्म कर दिया। आतंकवाद कौन, इसकी परिभाषा आपको स्पष्ट करनी होगी।
ऐसे ही तमाम जानकारियों से लगातार अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन जरूर दबाएँ। देखते रहिए NewsPlus21, आपके हक की बात।